Good evening everyone. तो जल्दी से लाइव क्लास में जुड़ जाइए, ठीक है, और कुछ डिस्कस करते हैं आप सभी के साथ, क्योंकि आज HRTC conductor का फाइनल रिजल्ट आउट हो चुका है, ठीक है। चलिए, गुड इवनिंग सभी को। हाँ जी, चलिए, तो जैसे कि आप सभी को पता है कि HRTC conductor का जो फाइनल रिजल्ट है वो आउट हो चुका है और जिसके बारे में इंफॉर्मेशन मैंने आप सभी को दे दी थी, ठीक है। तो अभी हम बात करेंगे कि सिलेक्शन यहां पर किन बच्चों का हुआ है। सबसे पहले अगर हम बात करें Gradeup Study के जो एस्पिरेंट्स हैं उनका सिलेक्शन, ठीक है, तो हमारे जो है वो अभी 26 थे, जस्ट अभी यानी कि 10 सेकंड्स पहले एक और मैसेज आया है, ठीक है। तो 27 जो सिलेक्शन है अभी तक जो है वो Gradeup Study की इस HRTC conductor में हो चुकी है। क्लियर है? चलिए, तो सबसे पहले हम आपको सिलेक्शंस बताएंगे कि कौन-कौन से हमारे एस्पिरेंट सिलेक्ट हुए हैं। उसके बाद में हम डिस्कस करेंगे स्ट्रेटजी के ऊपर कि क्या उनकी स्ट्रेटजी रही थी, क्योंकि वो जो स्टूडेंट थे वो हमारे साथ डेली टच में थे। कुछ ऐसे भी एस्पिरेंट हैं जो उनको एक साल हो गया हमारे साथ टच में रहते हुए, ऐसे भी एस्पिरेंट इसमें हुए हैं। क्लियर है? उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि स्ट्रेटजी इसमें क्या रही थी उनकी, ठीक है। और कुछ ऐसे भी एस्पिरेंट हैं जिनका नहीं हो पाया, उन्होंने गलतियां करी है, वो गलतियां भी हम डिस्कस करेंगे। क्लियर है? उसके बाद जो Cut off रही है, है ना, तो उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए, सबसे पहले अगर हम यहां पे देखें तो यहां पे लिखा हुआ है, ठीक है, आपकी नोट्स की हेल्प से आप सभी को पता है कि IT tool की जो है वो हमने अपनी जो ई बुक है या फिर हार्ड बुकलेट है वो हमने विद इन 3 डेज लॉन्च करी थी। काफी यानी कि आउट ऑफ 35 24 क्वेश्चंस डायरेक्टली वहां से पूछे गए थे। और इसके अलावा हमारे कुछ कोर्सेज हैं जैसे कि Gradeup Study plus course था, है ना, हमारे पटवारी कोर्स के भी बच्चे सिलेक्ट हुए हैं, हमारे जीरो टू हीरो बैच के बच्चे सिलेक्ट हुए हैं। क्लियर है? तो ये आप सभी के सामने है। तो यहां पर आप यहां पे काउंट कर सकते हैं, ठीक है। ये जो सिलेक्शन है ये Gradeup Study के इस प्लेटफॉर्म से हुई है। आप सभी को पता भी होगा कि जिस समय HRTC conductor का एग्जाम हुआ था तो काफी सारे लोगों ने कहा था कि सर क्या ही पढ़ा रहे हैं ये, और ये कहते हैं कि पेपर तो बड़ा आसान आया था, तो वही पेपर आसान ही आया था, बस ये है कि कहीं ना कहीं आपसे चूक हुई थी, ठीक है। तो ये जो सेलेक्ट हो चुके हैं, सबसे पहले इन सभी को क्या है, इन सभी को कॉन्ग्रेचुलेशंस है। इन सभी के माता-पिता को काफी ज्यादा बधाइयां मैं देना चाहता हूं, क्योंकि सबसे ज्यादा जो अभी इस टाइम पर खुश है वो तो उनके माता-पिता है, और दूसरे हम यानी कि मेंटोर आ जाते हैं। क्लियर है? तो ये सभी सेलेक्ट जो है वो इस Gradeup Study के प्लेटफॉर्म से हुए हैं। क्लियर है जी? हाँ जी। अब हम बात करेंगे कि यहां पर जो Cut off रही है, ठीक है, Cut off की बात करते हैं। देखो अगर हम बात करें कि जनरल की 130 वैकेंसीज थी, लेकिन मैंने आपको पहले भी बताया था, लगभग एक महीना पहले मैंने इस पे बात करी थी कि ये जो शिफ्टिंग है ये आपको देखने को कंफर्म मिलेगी, ठीक है। और वैसा हुआ भी, आउट ऑफ 130 ओनली 48 एस्पिरेंट जो है वो जनरल के सिलेक्ट हुए हैं, बाकी इसमें क्या हो गई है, शिफ्टिंग हो गई है, जिस वजह से जनरल की जो Cut off है वो कितनी गई है, वो 61 के आसपास गई है, 61 से ऊपर गई है मान के, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें ओबी, ओबीसी की, तो ओबीसी का 58 वाला जो एस्पिरेंट है ये भी सिलेक्ट हुआ है। क्लियर है? तो बाकी अगर हम बात करें आईआरडीपी की, तो एक दो नंबर आप आगे पीछे कर सकते हैं, लेकिन हमारे डेटा के अकॉर्डिंग ये जो आपके सामने डिजिट मैंने लिखे हैं, ये सिलेक्शन यानी कि अगर किसी के इतने नंबर बने हैं तो वो सिलेक्ट यहां पे हो चुका है। क्लियर है? चलिए जी, हाँ जी। अब हम बात करेंगे कि ऐसी क्या-क्या स्ट्रेटजी रही ऐसे एस्पिरेंट्स की जिनकी आज आप यहां पे सिलेक्शन देख रहे हैं। ये देखिए, ये जो एस्पिरेंट है ये हमारे Gradeup Study प्लस जो हमने एक साल पहले कोर्स लॉन्च किया था एक साल के लिए, फिर ये एस्पिरेंट जीरो टू हीरो में आया था, इवन इसका भाई भी आया हुआ है। अभी जीरो टू हीरो बैच में वो पढ़ता है, पुलिस कांस्टेबल की तैयारी करता है, ठीक है। और यहां पे देखिए Gradeup Study academy online batch, इस, इसको हम बोलते हैं जीरो टू हीरो बैच, ठीक है। बाकी यहां पर आप देख ही सकते हैं, है ना। तो ये देखो पटवारी का है, ये Gradeup Study प्लस का राकेश राव है। तो इस प्रकार से यानी कि सिलेक्शन मिल जाती है, आसानी से मिल जाती है। अब सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आपने ये एग्जाम दिया था और आपकी सिलेक्शन इसमें नहीं हुई है, कारण क्या-क्या रहे होंगे ये हम डिस्कस करते हैं अभी। क्लियर है? चलिए, सबसे पहली बात अगर हम बात करें एग्जाम एनालिसिस, मैं मानता हूं कि इससे पहले जो HRTC conductor का एग्जाम था वो HP एसएससी लेता था, लेकिन पहली बार hppsc ने ये एग्जाम लिया है, तो कहीं ना कहीं एग्जाम को एनालाइज करने में आपसे गलती हुई है। इसीलिए मैक्सिमम एस्पिरेंट कहते हैं कि सर एग्जाम बड़ा टफ आया था, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं था, आपसे गलती हुई है तो हुई कहां पे है, एग्जाम को एनालाइज करने में।
बाकी लगभग 40 दिन पहले इन्होंने IT tool का एक नया सब्जेक्ट इसमें ऐड ऑन कर दिया था, ठीक है। और वो हमने विद इन थ्री डेज आप सभी के लिए एक ई बुक बना के दे दी थी या फिर हार्ड बुकलेट तैयार करके दे दी थी, है ना। तो उसकी बदौलत भी काफी सारे एस्पिरेंट जो है वो सिलेक्ट हुए हैं। क्लियर है? तो एग्जाम एनालिसिस में कहीं ना कहीं आपसे गलती हुई है, ये आपको मानना पड़ेगा। अब दूसरी बात, लिमिटेड सोर्सेज। मेरे पास ऐसे भी एस्पिरेंट्स हैं जो कहते हैं कि सर पहले मैं मैंने वो वाला बैच लिया हुआ था, फिर मैंने वो वाला बैच लिया हुआ था, फिर मैंने इस चीज का बैच लिया था। अगर आप मल्टीपल बैचेस लेते हैं, अगर आपके मल्टीपल सोर्सेस हैं, तो मुझे नहीं लगता कि आप किसी एक सोर्स को भी ध्यान से पढ़ते होंगे। जितना ज्यादा आप खलारा डालेंगे उतना ही आप क्या हो जाएंगे, फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे। हमारे ऐसे भी एस्पिरेंट थे, Gradeup Study प्लस बैच के थे, काफी सारे एस्पिरेंट थे जिनको हमने अपनी ये बुक फ्री ऑफ कॉस्ट दी थी, लेकिन उन्होंने खुद नहीं पढ़ी और आगे जाके अपने फ्रेंड को दे दी और वो फ्रेंड सिलेक्ट हो गया, वो खुद हुआ ही नहीं, क्योंकि उसके पास और भी काफी सारे रिसोर्सेज थे। मुझे एग्जाम हो, होने के बाद भी कॉल्स आई कि सर मैंने आपके कंटेंट को लाइटली ले लिया, मैंने कोई और बुक ले ली जिसके 200 पेजेस थे, मैंने सोचा कि आपकी पैंसठ पेज वाली बुक क्या करेगी, मैंने 200 पेज वाली बुक पढ़ना स्टार्ट कर दी। तो आज मैं अपनी गलती मान रहा हूं। तो अगर आप लिमिटेड सोर्सेज रखते हो और उसको आप अच्छे से करते हो तो इस चीज को बोलते हैं कि आप बिल्कुल सही जा रहे हैं। तो आपको लिमिटेड सोर्सेज रखने पड़ेंगे। अब तीसरी बात, रिवीजन हम टाइम टू टाइम नहीं करते हैं, हम रिवीजन को छोड़ देते हैं। हम क्या करते हैं, काफी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं यहां पे बैठते हैं, वो क्या करते हैं कि ठीक है आपने कोई भी बैच लिया, उसके आपने नोट्स बना दिए और नोट्स बनाने के बाद आपने कॉपी रख दी, फिर आपने कोई और बैच लिया, फिर आपने और इसमें एड ऑन किया और एड ऑन करने के बाद आपने कॉपी को रख दिया। तो कंटेंट को या फिर उन चीजों को कॉपी पे रखना ठीक है, एक बार आपको कॉपी बनानी पड़ेगी, लेकिन जब तक वो चीज यहां पे न जाए तब तक इस कॉपी को बनाने का फायदा क्या है। तो इस चीज को आपको बार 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 रिवीजन करनी पड़ती है, ठीक है। अब रिवीजन में दो चीजें आ जाती हैं कि सर जो इंग्लिश है और जो मैथ्स है इसको हम कैसे करेंगे, इसको करने का तरीका अलग होता है, और जो याद करने वाली चीजें होती हैं जैसे कि जीके है, हिंदी है, है ना, तो ये अलग हो जाता है। तो यहां पर जो रिवीजन है ये सबसे ज्यादा रोल प्ले करती है एग्जाम को क्रैक करने में। तो रिवीजन आपकी होनी चाहिए। अगर हम बात करें अपने बैचेस की तो हम क्या करते हैं, हम एवरी मंडे को मॉक टेस्ट लेते हैं और संडे को छुट्टी देते हैं कि भाई संडे को आपने पूरे हफ्ते का क्या करना है, रिवाइज करना है। मैं उनको इवन ये भी कहता हूं कि सैटरडे को क्लासेस देखने के बाद आपको एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना, बस पीछे का जो आपने पढ़ा उसको रिवीजन करिए, रिवाइज करिए बार बार।
तो अगर आप एग्जाम से पहले उस चीज को कम से कम दस बार भी रिवीजन करेंगे ना, तो वो आपकी परमानेंट स्टोर में चीज चली जाएगी। तो कहीं ना कहीं रिवीजन में आप थोड़ी सी गड़बड़ी कर देते हैं। अब रिवीजन के बाद प्रैक्टिस। अब देखो प्रैक्टिस और मॉक टेस्ट में डिफरेंस होता है, प्रैक्टिस और मॉक टेस्ट में डिफरेंस होता है, ठीक है। मान लो कि आप इंग्लिश में टेंस कर रहे हो तो आपकी टेंस में प्रैक्टिस होनी चाहिए, पहले आपको टेंस की ही प्रैक्टिस करनी है। लेकिन जब मॉक टेस्ट की बात आए तो मॉक टेस्ट आपको पूरा लगाना है, पूरे एग्जाम का लगाना है। और मॉक टेस्ट आपको पता ही है कि Gradeup Study प्लेटफॉर्म तो आपको मॉक टेस्ट भी प्रोवाइड करवाता है, बीच बीच में फ्री ऑफ कॉस्ट भी लगते हैं, है ना। तो ये चीज होगी। And last one is continuity. Continuity जो है वो बड़े ही कम एस्पिरेंट दे पाते हैं। हम डिस्कस भी करते हैं, हमारे पास ऐसे एस्पिरेंट्स हैं, यानी कि जब भी हमारा कोई बैच स्टार्ट होता है तो स्टार्टिंग में आप लेटेस्ट एग्जांपल ले लेते हैं कि 50 एस्पिरेंट जो है ये लाइव आते हैं, 50 एस्पिरेंट पहले दिन में लाइव आते हैं, लेकिन एक हफ्ते बाद इनकी जो संख्या है वो 20 रह जाती है। क्यों? क्योंकि ये इस चीज को नहीं दे पाते। अगर आप हमें कंटिन्यूटी नहीं दे पाओगे तो मैं आपको दावे से कह सकता हूं कि हम आपको सिलेक्शन भी नहीं दे पाएंगे। तो आपकी कंटिन्यूटी स्टार्टिंग डे से लेके लास्ट डे तक रहनी ही चाहिए, चाहे जो मर्जी हो जाए। अगर नहीं दे पा रहे हो तो आप फिर मत सोचिए कि आपका जो नाम है वो इन लिस्ट में भी आएगा, नहीं आ सकता। आपको ये चीजें देनी पड़ेंगी, ये आपको करनी पड़ेंगी। क्लियर है? तो ये चीजें मैं आपको बता रहा हूं। हाँ चलिए, और जिनका नहीं हुआ है, देखो हार कभी नहीं माननी है। आप हारे नहीं हो, आपने कुछ ना कुछ सीखा है। अगर आपका एग्जाम क्लियर नहीं हुआ है और आपने उस एग्जाम से कोई सीख नहीं लिया है, तब आपको नुकसान है। आप ठीक है, आपका एग्जाम क्लियर नहीं हुआ तो वहां से आपने कोई सीख ली है, अब वो सेम गलतियां आपने आगे आने वाले एग्जाम्स में नहीं करनी है। क्लियर है? तो ये है। बाकी Gradeup Study प्लेटफॉर्म क्या है कि देखो थोड़ा सा तरीका चेंज कर रहा है अभी, ठीक है। जो चीजें मुझे लगता है कि आपको कोई नहीं बताता है वो grade up, Gradeup Study platform आपको बताता है कि कैसे आपको पढ़ाई करनी है, कि कैसे दो महीने में तैयारी नहीं होती। काफी ऐसे एस्पिरेंट्स हैं, काफी ऐसी कोचिंग संस्थान हैं जो दो महीने में आपको तैयारी करवाती है, जो 40 दिन में 45 दिन में क्रैश कोर्स के नाम से आपको एक सपना दिखाती है कि इसको कंप्लीट कर लीजिए और आपकी सिलेक्शन हो जाएगी। नहीं होगी, आपको पढ़ना पड़ेगा। अभी बेशक पुलिस कांस्टेबल की भर्ती इलेक्शन के बाद आएगी, लेकिन चार पांच महीने आपको अच्छे से लगाने पड़ेंगे। क्लियर है? तब जाके आपको सिलेक्शन मिलेगी, अदरवाइज नहीं मिलेगी। क्योंकि काफी सारे जो एस्पिरेंट है वो ध्यान से पढ़ते हैं, वो अच्छे से तैयारी करते हैं। क्लियर है? चलिए, तो बस यही मैंने आपसे कहना था। और यहाँ पे आ, मैं स्पेशली एक अंकित को कहना चाहता हूं कि अंकित।
तुमने काफी मेहनत करी, लेकिन तुमने जो यहां पे गड़बड़ी कर दी, तुमने कहां पर गड़बड़ी करी? तुमने गड़बड़ी करी यहां पर प्रैक्टिस में। प्रैक्टिस की वजह से तुमने 10 क्वेश्चन जो है वो आगे पीछे ओएमआर शीट में लगा दिए थे, जिस वजह से इतना पढ़ने के बाद भी तुम्हारा जो है इसमें सिलेक्शन नहीं हो पाया। लेकिन हाँ, तुमने सीख ली है, तुम्हारे आगे काफी सारे ऑप्शंस हैं, लेकिन ये गलती आज के बाद यानी कि इस एग्जाम के बाद तुम कभी नहीं करोगे। तो यही है कि अगर किसी का भी सिलेक्शन नहीं हुआ है, उसको उसकी गलती का पता लग गया है, तो वो गलती आगे रिपीट नहीं होनी चाहिए। क्लियर? यस और नो? चलिए, हाँ, कॉन्टिन्यूटी आपको रखनी पड़ेगी और सिलेक्शन पक्का होगा। बस ये है कि आपको इन चीजों का ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है। लिमिटेड आपके पास रिसोर्सेज होने चाहिए, बस। क्लियर है? बाकी Gradeup Study आप सभी के लिए अवेलेबल है। आपको पता है कि मैथ्स में काफी कम स्टूडेंट आते हैं, लेकिन फिर भी हम मैथ्स पढ़ते हैं। क्लियर है? तो शाम छह बजे मैथ्स की क्लास लगती है और आठ बजे हम तो आप सभी के सामने आ ही जाते हैं। बस आपको कॉन्टिन्यूटी रखनी है और Gradeup Study के साथ में आपको जुड़े रहना है, ठीक है। तो अगेन इन सभी एस्पिरेंट्स को मैं अगेन क्या कहता हूं, कॉन्ग्रेचुलेशंस कि इन्होंने इतनी मेहनत करी है, ये इतने पुराने पुराने टाइम से जुड़े हुए हैं। मुझे इवन इनकी कहानी भी पता है। जैसे कि मैं अगर इसकी बात करूं संदीप शर्मा की, ये जो संदीप शर्मा है ये आज से लगभग दस महीने पहले Gradeup Study के साथ जुड़ा था और ये आर्मी की भर्ती के लिए यानी कि आर्मी की तैयारी करने के लिए आया था। फिर इसको हमने Gradeup Study plus course में डाल दिया था और आज दस महीने बाद ये जो है ये सिलेक्ट हुआ है HRTC conductor में। तो आप क्या सोचते हो कि पैंतालीस दिन में दो महीने में तैयारी हो जाती है क्या? भैया नहीं होती। क्लियर है? चलिए, तो ये लड़का शिफ्टिंग होने के बाद भी सिलेक्ट हुआ है। क्लियर है? तो ये है, बाकी सब कुछ अच्छा होगा, हिम्मत नहीं हारनी है, सब कुछ बेटर होगा, लेकिन हाँ कॉन्टिन्यूटी आपको लास्ट तक बनानी पड़ेगी। क्लियर है? चलिए, तो फिर मिलते हैं कल, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय हिमाचल। और मुझे पता है कि हमारे Gradeup Study के जितने भी एस्पिरेंट हैं वो सारे के सारे काफी योद्धा है, लड़ते रहेंगे, ठीक है, लेकिन हाँ हिम्मत नहीं हारेंगे, ठीक है। चलिए, जय हिंद, जय हिमाचल।